आज हम इंस्टेंट आलू पेटीज़ बनाने जा रहे हैं। बहुत सारी लेयर्स वाली पेटीज़ बनेंगी, ये बहुत खस्ता बनती है, फिलिंग भी बड़ी ही टेस्टी बनती है। एकदम आपको ऐसा लगेगा जैसे आपने मार्केट से मंगवा कर खाई है। बिना बेक किए हम इसे बनाएँगे। तो चलिए फिर फटाफट से शुरू करते हैं। सबसे पहले आटा लगाएँगे, जिसके लिए एक कप हमने यहाँ मैदा ले लिया है। इसमें हम डाल देंगे नमक और साथ ही चार चम्मच हम इसमें घी डाल रहे हैं। तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें चार चम्मच घी डाल रही हूँ। अच्छे से सारी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे और उसके बाद बांध कर देखेंगे। अगर ये ऐसे बंद रहा है, इसका मतलब मोइन अच्छे से लग गया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसका आटा लगाएँगे। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाइए और अच्छे से आटा इसका लगाते जाइए। आटा जो है वो हमें सेमी सॉफ्ट लगाना है, यानी कि ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम होना चाहिए। तो आटा लगकर तैयार है, इसे ढक देंगे और 30 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक के लिए फिलिंग तैयार करते हैं। फिलिंग के लिए दो से तीन चम्मच हमने पैन में तेल ले लिया है। अब तेल गर्म होने पर एक चम्मच ज़ीरा, एक चौथाई चम्मच हींग, तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्चें और साथ ही मैंने आधा इंच अदरक कूट कर लिया है। आप चाहें तो अदरक का पेस्ट भी ले सकते हैं। लो फ्लेम पर 20 से 30 सेकंड्स के लिए हम इन्हें अच्छे से पका लेंगे। ध्यान रखिएगा, फ्लेम लो पर रहना चाहिए और इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब आधा कप मैंने फ्रोज़न मटर लिया है, इन्हें भी दो से तीन मिनट तक हम लगातार चलाते हुए पका लेंगे, ज़्यादा देर नहीं पकाना है। जैसे ही ये हो जाएगा हम इसमें बॉयल और मैश किए हुए आलू डाल देंगे। मैंने तीन आलू लिए हैं जो छोटे साइज़ के थे, आप मीडियम साइज़ के आलू भी ले सकते हैं, फिर आप दो आलू लीजिएगा। अब इसमें मसाला डालेंगे तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, स्वाद के अनुसार नमक और खटाई में डालेंगे एक चम्मच आमचूर पाउडर। मसालों में कंजूसी मत कीजिएगा क्योंकि बाहर का जो कवर है उसमें सिर्फ नमक है और कुछ भी नहीं है। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी, फिलिंग तैयार हो जाएगी। अब एक पेस्ट हम बनाएंगे जिसके लिए बोल में चार चम्मच हम कॉर्नफ्लावर ले रहे हैं। इस चार चम्मच कॉर्नफ्लावर में छः चम्मच हम घी मिक्स करेंगे। ये वही खाने वाला चम्मच है जिससे हम राइस वगैरह खाते हैं। दोनों को अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट बना लेंगे। ये जो पेस्ट है ये हमारी हेल्प करेगा लेयर्स को एकदम क्रिस्पी बनाने में। आगे बढ़ते हैं, आटा भी सेट हो गया है, 30 मिनट हो चुके हैं। आटे को अच्छे से हम एक बार और मसल लेंगे और उसके बाद इस तरीके से इसे लंबा करते रहेंगे। इसका एक रोल बना लेंगे हम लोग लंबा सा।
उसके बाद इसे हम सात पार्ट में डिवाइड करेंगे। सात पार्ट यानी सात लेयर्स बनेंगी। आप चाहें तो पाँच पार्ट में भी डिवाइड कर सकते हैं और आठ में भी कर सकते हैं। पाँच में लेयर्स कम बनेंगी, सात में थोड़ी ज़्यादा बनेगी। तो बाकी की छः हम अलग रख देते हैं वापस ढककर और इस एक की मैं आपको रोटी बनाकर दिखा देती हूँ। तो लोई ऐसे बना ली हमने और इसे सूखे मैदे में हम ऐसे कोट कर लेंगे और इसे हम बेल लेंगे। ध्यान रखिएगा, आपको इसे एकदम पतला बेल कर तैयार करना है। एकदम पतली पतली सात रोटियाँ बनाकर हमें तैयार करनी है। तो ये देखिए, हमने सारी रोटियाँ बेल कर तैयार कर ली हैं और ये इतनी पतली होनी चाहिए कि पीछे आपका हाथ, उंगलियाँ दिखनी चाहिए। तो अब इस पर हम लगा देंगे वही पेस्ट कॉर्नफ्लावर और घी का जो हमने मिक्स करके रखा है। अच्छे से पूरी रोटी पर जो पेस्ट है वो लग जाना चाहिए। हर रोटी पर आधा चम्मच हमें पेस्ट लगाना है। ये दूसरी रोटी जो हमने बेल कर रखी थी, इस पर भी पेस्ट लगा देंगे और पेस्ट को दोबारा से अच्छे से हम पूरी रोटी पर स्प्रेड कर देंगे। इसी तरीके से ये सातवीं रोटी है जिस पर हम पेस्ट लगा रहे हैं। हर रोटी पे आधा चम्मच पेस्ट लगाना है, अच्छे से मिक्स करना है। अब इसके बाद में हम इसे इस तरीके से अच्छे से रोल कर देंगे। एकदम टाइट रोल हमें बनाना है इसका, ढीला बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। तो एकदम संभलते हुए इसे इस तरीके से टाइटली रोल कर देंगे। एक बार और अच्छे से घुमा देंगे ताकि और अच्छे से ये चिपक जाए। अब मैं आपको इसकी लेयर्स दिखाऊंगी। देखिए, इस तरीके से हमें इसे संभलते हुए थोड़ी-थोड़ी दूरी पर काटना होगा। जितनी बड़ी एक रोटी की लोई होती है उतनी दूरी पर हमें इसे काटना है। ये देखिए लेयर्स देखिए इसकी कितनी बढ़िया ये बनी है। तो थोड़ी-थोड़ी दूरी पर हम इसे काट लेते हैं और उसके बाद हम इसे भी बेल लेंगे। अब ये जो लेयर्स वाली लोई है उसे इस तरीके से हम खड़ा कर देंगे और ऐसे हाथों से प्रेस कर देंगे, इस तरीके से दबा देंगे, साइड में रख देंगे। सबको हमें इसी तरीके से प्रेस करना है। बाकियों को साइड में रख देते हैं। एक मैं आपको बेल कर दिखा देती हूँ। इसे पूड़ी का जो साइज़ होता है उससे थोड़ा सा बड़ा हमें बेलना है, ठीक है जी। तो इस तरीके से हमने इसे बेल लिया। अब साइड्स जो हैं इसके वो इस तरीके से हम लोग काट लेंगे। बेसिकली हमें इसे एक रेक्टेंगुलर शेप देना है। तो ये जो साइड्स हैं आप चाहें तो इनको डायरेक्टली ही फ्राई कर सकते हैं, बढ़िया आपके नमक पारे तैयार हो जाएंगे। तो ये जो रेक्टेंगुलर शीट है इस पर हम लगा देंगे स्टफिंग जो हमने बना कर रखी थी। तो एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग आप इसमें भर सकते हैं। तो थोड़ा सा स्टफिंग को हम लेवल कर देंगे, साइड्स थोड़े से हम छोड़ देंगे। साइड में हम लगा देंगे पानी। पानी अच्छे से लगाना है।
ताकि ये जो डो है ना, वो अच्छे से चिपक जाए। तो इस तरीके से दबाते हुए साइड्स को हमें अच्छे तरीके से चिपका देना है। अब फोक की मदद से आप चाहें तो ऐसे डिज़ाइन भी बना लीजिए तो ये थोड़ा और अच्छे से चिपक जाएगा। तो ये तैयार हो गया। अब यहाँ तेल भी हमने गरम किया है। तेल मीडियम गरम होना चाहिए और फ्लेम भी मीडियम पर होना चाहिए। थोड़ी देर बाद ही इसकी लेयर्स जो हैं वो खुलने लग जाएँगी। एक से दो मिनट में लेयर्स खुलने लग जाती हैं और फिर उसके बाद हम इसे पलट पलट के बढ़िया तरीके से फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसे आप बेक भी कर सकते हैं। तो थोड़ी देर बाद ही लगभग पाँच से सात मिनट के अंदर ऐसा इनका गोल्डन सा कलर आ जाएगा। उस टाइम पर हम इसे बाहर निकाल देंगे और मैं आपको इसकी लेयर्स भी दिखा देती हूँ कि क्या परफेक्ट इसकी लेयर्स बनकर तैयार हुई हैं। ये देखिए। तो सबको हमने इसी तरीके से फ्राई किया और अब आप इनकी लेयर्स देखिए और अब आप इसकी आवाज़ सुनिए। कैसी लगी है रेसिपी? कमेंट।